दोस्तों आज की इस वीडियो में ना मैं आपको बताने वाला हूं कि ऐसे चार प्रकार के बेसिक काम जो इतने इंपॉर्टेंट है कि अगर आप इन चार कामों को दोस्तों करोगे ना तो आपको जो भी औरत पसंद है वो औरत चाहे किसी भी उम्र की हो, मतलब 35 साल की, 40 साल की, 45 साल की, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो आप किसी भी औरत को ना दोस्तों यह चार प्रकार के बेसिक काम करके उसको इम्प्रेस कर सकते हो। पर दोस्तों पता है दोस्तों क्या होता है कि जो मैं आपको चार काम बताने वाला हूँ ना वो बेसिक है, मतलब वो बेसिक है और दोस्तों सभी को पता है पर करने में कोई भी नहीं करता। मतलब सबको पता है कि यह करने से औरत इंप्रेस होती है पर करता बिल्कुल भी कोई नहीं, क्योंकि बहुत सारे पुरुषों को ना डर लगता है। तो दोस्तों ऐसे ही टॉपिक के बारे में आज मैं आपको डिटेल में सब कुछ बताने वाला हूँ। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज का जो वीडियो है ना वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। मतलब आज का वीडियो अगर आपने पूरा देखा ना तो आपको ऐसा कुछ पता चलेगा जो आपको इससे पहले बिल्कुल भी नहीं पता था। और दोस्तों अगर आपने आज का वीडियो थोड़ा सा भी छोड़ दिया तो दोस्तों आपका बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। इसके लिए दोस्तों आपको आज का वीडियो ना पूरा ही देखना पड़ेगा, क्योंकि आधा अधूरा वीडियो देखने से आपको कुछ भी समझ नहीं आने वाला। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस इम्पोर्टेंट वीडियो को। तो दोस्तों देखो, अगर आपको कोई भी औरत पसंद है, जिस औरत की उम्र ना चाहे कोई भी हो, मतलब 40, 45, 50, 55 एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो दोस्तों आपको ना दोस्तों अगर उसको पटाना है ना तो सबसे पहला जो आपको काम करना है और उसको कौन सा करना है कि जब भी वो औरत आपके सामने आए, वो चाहे किसी भी बहाने से हो, मतलब ऐसे ही या फिर मतलब जानबूझकर, मतलब जो औरत आपको पसंद है वो औरत आपके सामने आए तो उस समय ना दोस्तों आपको उस औरत के आंखों में आंखें डालकर देखना है और उसको एक स्माइल पास करनी है। क्या बोला मैंने? जब वो औरत आपके सामने आए तो उसके आंखों में आंखें डालकर देखना है और उसी समय आपको दोस्तों स्माइल पास करनी है। तो दोस्तों जो मैं आपको मतलब एक काम बता रहा हूँ ना दोस्तों, मतलब ये सुनने में आपको आसान लग रहा होगा और सुनकर आप मुझे ऐसा बोलोगे कि भाई क्या यार इतना सा छोटा सा काम बता रहा है। पर दोस्तों बहुत सारे पुरुषों की ना इतनी भी डेयरिंग दोस्तों बिल्कुल भी नहीं होती, मतलब उनको अंदर से डर लगता है कि मैं कैसे उस औरत को देखूं, मतलब स्माइल मैं कैसे पास करूं, मतलब कुछ हो गया तो। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप उस औरत की तरफ देखकर उसको एक स्माइल नहीं दे सकते तो उसको पटाने का सपना ना दोस्तों आप बिल्कुल भी मत देखो, क्योंकि मतलब ये बेसिक काम है दोस्तों। मतलब दोस्तों यह अगर बेसिक काम भी आपसे नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको उसको पटाने का सपना देखना बिल्कुल भी नहीं चाहिए। तो दोस्तों ऐसा आपको काम करना पड़ेगा। और उसके बाद दोस्तों जो दूसरे प्रकार का काम है और दोस्तों कौन सा है कि जब भी आप उस औरत के सामने जाकर उसके साथ बातचीत करोगे तो बातचीत करते समय ना हमेशा उसकी बाजू लेकर बोलो। मतलब वो औरत आपको जो बता रही है ना, मतलब वो औरत चाहे सही हो या फिर गलत हो, उसकी हमेशा बाजू लेकर बोलो और उसकी तारीफ करो कि आप ऐसी हो वैसी हो। और तारीफ करने के बाद ना उसको ऐसा दिखाओ कि हम दोनों में कितनी सिमिलरिटी है, मतलब जो तुम्हें पसंद है वही चीज़ मुझे भी पसंद है। मतलब फॉर एग्जांपल तुमको ना पिक्चर देखना पसंद है तो मुझे भी पिक्चर देखना पसंद है, मतलब हम दोनों में कितनी सिमिलरिटी है, मतलब हम दोनों की पसंद कितनी मतलब एकदम मैच होती है, ऐसा उसको दिखाओ दोस्तों। तो इससे क्या होगा दोस्तों कि वो औरत ना आपसे ज़्यादा क्लोज दोस्तों हो जाएगी। तो दोस्तों अभी जो मैंने आपको बताया तो दोस्तों वो एकदम दूसरा काम है जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है। और उसके बाद दोस्तों जो तीसरे प्रकार का काम है और दोस्तों कौन सा है कि हमेशा ना दोस्तों उसकी कोई ना कोई अधूरी इच्छा पूरी करने की कोशिश करो। मतलब अगर उस औरत को ना फॉर एग्जाम्पल कोई दो हज़ार रुपये की साड़ी खरीदनी थी, पर वो औरत ना वो दो हज़ार रुपये की साड़ी ना खरीद नहीं पाई, पर उसको अंदर से इच्छा है कि मुझे ना वो साड़ी को खरीदना था, तो ऐसे समय में ना आप उसको वो साड़ी खरीद कर दे दो दोस्तों। मतलब बताने का मुद्दा क्या है कि उसकी कोई ना कोई अधूरी इच्छा होगी ना तो उसको पूरा करने की कोशिश करो। इससे क्या होगा दोस्तों कि उस औरत के बीच में और आपके बीच में ना मतलब एक अच्छा बॉन्डिंग दोस्तों बन जाएगा, मतलब आपको उसको पटाने में ना मतलब एकदम आसानी हो जाएगी। तो दोस्तों अभी जो मैंने आपको बताया तो दोस्तों वो तीसरा काम है। और उसके बाद दोस्तों जो चौथा काम है और दोस्तों कौन सा है कि हमेशा ना उसको हेल्प करो। मतलब जब भी वो किसी भी प्रॉब्लम में फंसे ना तो सबसे पहले जाकर आप उसकी हेल्प करो, उसको सपोर्ट करो, उसको ऐसा दिखाओ कि तुम्हारे ऊपर जो प्रॉब्लम आई है ना वो प्रॉब्लम जल्दी से जल्दी सॉल्व हो जाएगी और मैं तुम्हारे साथ हमेशा हूँ और मैं तुम्हारे साथ हमेशा रहूँगा। तो ऐसा करने से ना दोस्तों उस औरत को ऐसा लगेगा कि ये जो बंदा है ना तो ये बंदा हमेशा मतलब मेरे साथ रहता है। और इससे दोस्तों क्या होगा कि आपको उस औरत को इम्प्रेस करने में ज़्यादा दोस्तों आसानी हो जाएगी। तो दोस्तों जो मैंने आपको चार प्रकार के काम बताए ना, तो वो चार काम ना दोस्तों अगर आप सच्चे दिल से दोस्तों करते हो तो एक सौ एक टक्का दोस्तों आपको जो औरत पसंद है ना उसको आप दोस्तों आसानी से पटा सकते हो। दोस्तों फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।